Welcome to Vinu education point. आज हम लोग बात करेंगे वंश, संस्थापक और राजधानी के बारे में बात करेंगे, जो कि बिहार में होने वाली शिक्षक की परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है। और इस वीडियो का पीडीएफ मैंने टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया है, तो प्लीज़ टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले, जो कि डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखते हैं दक्षिण भारत की, आज देखेंगे हम लोग दक्षिण भारत की प्रमुख राजवंश। ठीक है, तो इसका दक्षिण भारत का वंश देखो कब से कब तक चला था, 500 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक चला था। इसका हो जाएगा पल्लव वंश, चालुक्य वंश, वातापी और वेंगी और कल्याणी चालुक्य और राष्ट्रकूट और चोल वंश। इतना हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए हम लोग देखते हैं पल्लव वंश। पल्लव वंश का संस्थापक कौन हो जाएगा? सिंह विष्णु। पल्लव वंश की राजधानी कहाँ हो जाएगी? कांची, तमिलनाडु में है। राजभाषा क्या था इसका? संस्कृत। पल्लव वंश में जो है सिंह विष्णु का शासन कब से कब तक रहा? 575 ईस्वी से 600 ईस्वी तक रहा। चलिए, सिंह विष्णु जो है किस धर्म के अनुयायी थे? वैष्णव धर्म के। ठीक है, सिंह विष्णु के दरबार में भारवी नामक एक लेखक रहा करता था, जो किसका निर्माण किया था? किरातार्जुनीयम का निर्माण किया था। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, किरातार्जुनीयम का रचना किसने किया था? ये हो जाएगा भैरवी। कौन हो जाएगा? भैरवी। सिंह विष्णु के ही शासनकाल में मामलापुर में वराह मंदिर का निर्माण किया गया। वराह मंदिर का निर्माण किसके शासनकाल में किया गया? सिंह विष्णु के शासनकाल में किया गया। सिंह विष्णु एक महान प्रतापी शासक था, जिसने चेर, चोल और पांड्य वंश के राजाओं को क्या किया था? युद्ध में पराजित किया था। चलिए हम लोग आगे देखते हैं पल्लव वंश में 575 से आठ सौ संतानवे ईस्वी तक ये महेंद्र वर्मन प्रथम का है। महेंद्र वर्मन का प्रथम का कार्यकाल कितना से कितना है? 600 ईस्वी से 630 तक। सिंह विष्णु के बाद जो है उसका पुत्र महेंद्र वर्मन अगला शासक बना। तो पूछा यह भी जा सकता है कि महेंद्र वर्मन प्रथम के पिता का क्या नाम है या सिंह विष्णु के पुत्र का क्या नाम है, तो ये हो जाएगा महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन एक महान कवि था, कवि भी था और संगीतज्ञ तो था ही, बहुत ही गाना गाने का शौकीन था, संगीतज्ञ था। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। महेंद्र वर्मन मतविलास प्रहसन, मतविलास प्रहसन का नामक एक क्या किया था? हास्य ग्रंथ का रचना किया था। शुरुआत में वह जैन धर्म को अपनाया, मतलब महेंद्र वर्मन प्रथम ने शुरुआती दौर में किस जन, किस धर्म को अपनाया? जैन धर्म को। और लास्ट में वे तमिल का संत से वो प्रभावित होके वो शैव धर्म को अपना लिया। महेंद्र वर्मन के शासनकाल में चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय ने आक्रमण किया था और पल्लव शासक महेंद्र वर्मन को क्या किया था? युद्ध में पराजित कर दिया। यहीं से पल्लवों की और चालुक्यों के बीच क्या हुआ था? युद्ध छिड़ गया था।
आगे देखते हैं हम लोग पल्लव वंश। नरसिंह वर्मन प्रथम। पूरे पल्लव वंश में सबसे शक्तिशाली शासक किसे माना जाता है? नरसिंह वर्मन प्रथम को। यानी पूछा यह भी जा सकता है कि पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? नरसिंह वर्मन प्रथम। इसने चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय को क्या किया? पराजित कर दिया। और इसकी राजधानी वातापी को जीत कर क्या किया? वातापी कोंड की उपाधि धारण कर ली। महाबलीपुरम में रथ रथ यात्रा का निर्माण किसने करवाया? ये करवाया था पुल नरसिंह वर्मन प्रथम। पूछा क्वेश्चन ये जाएगा, बिल्कुल पूछा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किसने करवाया? बार बार आता है, ये हो जाएगा नरसिंह वर्मन प्रथम। आगे देखेंगे हम लोग नरसिंह वर्मन द्वितीय के बारे में। इस शासनकाल में शांति का शासक माना जाता है, मतलब ये एग्रेशन के ओर नहीं जाता, ये शांति से सारा काम करता था। तो इस शासन पल्लव वंश का शासनकाल जो था उसमें सबसे शांत शासक कौन था? हो जाएगा नरसिंह वर्मन द्वितीय। इसके शासनकाल में स्थापत्य कला का भरपूर विकास देखा गया। ठीक है, मतलब स्थापत्य कला हो गया, जैसे मंदिर का निर्माण किया गया, बहुत सारा टूरिस्ट प्लेस का निर्माण किया गया। कैलाशनाथ मंदिर, राजसिद्धेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया। इस नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबार में संस्कृत कवि कौन रहता था? दंडीन, जो कि किसने, किसका निर्माण रचयिता है? देश कुमार चरित्र का। आगे देखते हैं हम लोग नरसिंह वर्मन द्वितीय के बारे में। मुक्तेश्वर मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया। बैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण कौन करवाया? नरसिंह वर्मन द्वितीय करवाया। पल्लव वंश का अंतिम शासक किसे माना जाता है? अपराजित वर्मन को। ठीक है, जिसका शासनकाल कब से कब रहा? आठ सौ उनासी से आठ सौ संतानवे ईस्वी तक रहा। बाद में पल्लव वंश जो है चोल शासकों ने विजित कर अपने राज्य में मिला लिया, मतलब यहाँ से अब चोल वंश का शासक शुरू हो गया। आगे देखेंगे हम लोग चालुक्य वंश। चालुक्य वंश वातापी और चालुक, वातापी और बदामी का चालुक, मतलब चालुक्य वंश की राजधानी कहाँ था? वातापी। चालुक्य वंश के संस्थापक किसे माना जाता है? जय सिंह को। इसकी राजधानी कहाँ थी? वातापी। इस वंश का सबसे प्रतापी राजा किसे माना जाता है? पुलकेशिन द्वितीय को। ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय के बारे में आप देखते हैं। पुलकेशिन द्वितीय इस वंश का सबसे महान शासक हुआ। मतलब चालुक्य वंश का सबसे महान शासक किसे माना गया है? पुलकेशिन द्वितीय को। इसने पश्चिम गंग वंश, कदम वंश और पुष्यभूति वंश के शासक हर्षवर्धन को पराजित कर किस, किसका उपाधि धारण किया? परमेश्वर का। परमेश्वर, ईश्वर का उपाधि धारण कर लिया, मतलब परमेश्वर का उपाधि धारण कौन किया? पुलकेशिन द्वितीय ने किया। पुलकेशिन द्वितीय ने वेंगी आंध्र प्रदेश को जीतकर अपने भाई विष्णुवर्धन को वहां का क्या किया? शासक शासक नियुक्त कर दिया।
आगे देखते हैं हम लोग पुलकेशिन द्वितीय के बारे में देखेंगे। और पुलकेशिन द्वितीय ने अपने शासनकाल में पल्लव वंश पर आक्रमण करा और पल्लव वंश के महेंद्र वर्मन प्रथम जो था उसे क्या किया, युद्ध में पराजित कर दिया। तो महेंद्र वर्मन प्रथम को पराजित किसने किया? पुलकेशिन द्वितीय ने किया। इसका बदला नरसिंह वर्मन प्रथम ने लिया। इसका बदला जो है इसके पुत्र नरसिंह वर्मन प्रथम ने ले लिया। पल्लव वंश का महान प्रतापी शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने पुलकेशिन द्वितीय को क्या किया, श्रीलंका के साथ गुटपेक्ष करके उसे हरा दिया। बाद में नरसिंह वर्मन ने वातापी कोंड की उपाधि भी धारण कर लिया। हम लोग आगे देखेंगे पुलकेशिन द्वितीय के बारे में जानकारी ऐहोल अभिलेख से मिलता है। पुलकेशिन द्वितीय के बारे में पूछा जाता है कि ऐहोल अभिलेख में किसका वर्णन है, तो पुलकेशिन द्वितीय का वर्णन है, जिसकी भाषा क्या था, संस्कृत, और जिसकी रचना क्या था, रविकृति। और पुलकेशिन द्वितीय के राजकीय कवि कौन था, रविकृति। इस वंश का अंतिम शासक कौन हुआ? कीर्तिवर्मन द्वितीय हुआ, जिसने दंती दुर्ग को पराजित, पराजित करके राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किया। चलिए हम लोग आगे देखेंगे, फिर कल्याणी के चालुक्य देखेंगे। मन चालुक्य वंश में ही कल्याणी के चालुक्य देखेंगे। जिन चालुक्यों ने हैदराबाद स्थित कल्याण को अपनी राजधानी बनाया, कल्याणी के चालुक्य कहलाया। चलिए इस वंश का संस्थापक देख लेते हैं। तो कल्याणी के चालुक्य वंश के संस्थापक कौन है? तेलप द्वितीय। इन सभी में सबसे महत्वपूर्ण शासक हुआ करता था कौन? विक्रमादित्य चतुर्थ। इसने कई विद्वान और कवियों को अपने दरबार में आश्रय दिया था। इसके शासनकाल में प्रसिद्ध कवि विज्ञानेश्वर और कल्हण। पूछा जाएगा कि विज्ञानेश्वर और कल्हण किसके शासनकाल में रहते थे, प्रसिद्ध कवि थे किसके शासनकाल में, तो ये हो जाएगा विक्रमादित्य चतुर्थ। विल्हण की रचना किसने किया? विक्रमा, विक्रमा चरित्र, विक्रमांक चरित्र की रचना किसने किया? विल्हण। और मिताक्षरा की रचना किसने किया? विज्ञानेश्वर। इस वंश का अंतिम शासक कौन हुआ? सोमेश्वर। माने कल्याणी के चालुक्य वंश के अंतिम शासक कौन हुआ? सोमेश्वर चतुर्थ। अब देखते हैं वेंगी के चालुक्य, जो पूर्वी चालुक्य के नाम से भी जाना जाता है। पुलकेशिन द्वितीय ने इसे जीतकर अपने छोटे भाई विष्णुवर्धन को राजा बनाया था। इसने अपनी राजधानी वेंगी को बनाया, इसलिए ये वेंगी के चालुक्य भी कहलाया। इसी विष्णुवर्धन की पत्नी आयना महादेवी ने विजयवाड़ा में जैन मंदिरों का निर्माण करवाया। विजयवाड़ा में जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आयना महादेवी। जो आयना महादेवी कौन थी? विष्णुवर्धन की पत्नी। इस वंश का सबसे महान प्रतापी शासक कौन हुआ? विक्रमादित्य तृतीय। वेंगी के चालुक्य वंश की महान शासक कौन हुआ? विक्रमादित्य तृतीय, जो दक्षिण, दक्षिणा पथ का सबसे महानतम शासक भी माना जाता है। चालुक्य की सबसे कमजोर शाखा थी और जो कोई की प्रतापी शासक नहीं हुआ। चालुक्य का सबसे कमजोर शाखा क्या था? उसमें मतलब अच्छा होनहार कोई शासक नहीं हुआ।
अब हम लोग इसका प्रीवियस क्वेश्चन देखेंगे जो बिहार सु-, सुपर टेट के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहले देखेंगे हम लोग, पहला क्वेश्चन है, ऐहोल प्रशस्ति का रचना रचयिता रविकीर्ति किस चालुक्य शासक का दरबारी कवि था? ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? पुलकेशिन द्वितीय। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, मिलान कीजिए, सुमेलित कीजिए। सुमेलित कीजिए मतलब पश्चिम प्राचीनतम चालुक्य और पूर्वी चालुक्य और पश्चिम चालुक्य, इसका राजधानी कहाँ था? तो एक का पस-, प्राचीनतम चालुक्य राजधानी कहाँ हो जाएगा? वातापी, जो कहाँ है? कर्नाटक में। पूर्वी चालुक्य का राजधानी कहाँ हो जाएगा? वेंगी। पश्चिमी चालुक्य का राजधानी कहाँ हो जाएगा? कल्याणी, जो कर्नाटक में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सूची को मिलान कीजिए। फिर आ गया सूची को मिलान कीजिए, राज और संस्थापक है, वंश और संस्थापक है, कौन सा संस्थापना किसने किया, किसका संस्थापना किसने किया। तो पहला क्या है, वातापी के चालुक्य का संस्थापक कौन है, वेंगी के चालुक्य का संस्थापक कौन है, और कल्याणी के चालुक्य का संस्थापक कौन है, कांची के चालुक्य पल्लव के संस्थापक कौन है। तो सीरियल में इसका आंसर भी दिया हुआ, वातापी के चालुक्य का संस्थापक जयसिंह, वेंगी के चालुक्य का विष्णुवर्धन, कल्याणी के चालुक्य का तैलप द्वितीय और कांची के चालुक्य का सिंह वीर-, सिंह विष्णु। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, किस चालुक्य शासक ने थानेश्वर व कन्नौज के महान शासक हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर परास्त किया और उसे दक्षिण में बढ़ने से रोका? यह हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय ने किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, चालुक्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन हुआ? यह हुआ पुलकेशिन द्वितीय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, महाबलीपुरम जो एक प्रमुख नगर है, मुख्य नगर है, वह कला में किस शासकों को रुचि दर्शाता है? पल्लव वंश की शासक की रुचि दर्शाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, मत्तविलास प्रहसन का नाटक की रचना किसने किया? यह हो जाएगा महेंद्र वर्धन प्रथम ने किया था। किस मंदिर को राजसिंहेश्वर या राजसिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है? यह हुआ कैलाश मंदिर, अभी पीछे पड़े हम लोग, कैलाश मंदिर जो कहाँ है? कांचीपुरम, कांची में है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, विक्रमादित्य का रचित बिल्हण मिताक्षरा के रचनाकार विज्ञान, विज्ञानेश्वर किसके शासनकाल में रहते थे? यानी अभी पीछे ही देखे हम लोग कि बिल्हण और मिताक्षरा के रचना जो, जो किया है विक्रमाचरित और वि-, विज्ञानेश्वर किसके शासनकाल में रहते थे? ये हो जाएगा बिल्हण और विज्ञानेश्वर किसके शासनकाल में रहते थे? ये हो जाएगा विक्रमादित्य चतुर्थ। मिताक्षरा किस विषय से संबंधित? ये हो जाएगा हिंदू पारिवारिक विधि संहिता। ठीक है।
वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।